उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के सभी शिक्षार्थियों को मेरा नमस्कार। मैं Dr. Bhagyashree Joshi, मनोविज्ञान विभाग, उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय से आज आप सभी के सामने उपस्थित हूँ व्यक्तित्व मनोविज्ञान के एक महत्वपूर्ण विषय को लेकर के। आज तक हमने जब भी व्यक्तित्व की थ्योरीज़ की, Personality की थ्योरीज़ की, व्यक्तित्व के सिद्धांतों की बात करी, तो हमने आज तक हमेशा जो Personality की वेस्टर्न थ्योरीज़ थी उन पर बात करी थी, उनका हमने अध्ययन करा था, उनके उनके हिसाब से जाना था कि व्यक्तित्व क्या है। लेकिन व्यक्तित्व के कुछ ऐसे भी सिद्धांत हैं जिनका जो डेवलपमेंट हुआ वो ईस्टर्न कंट्रीज़ में हुआ, जिन्हें व्यक्तित्व के पूर्वी सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। भारत है, चीन है, जापान है, कुछ ऐसे देशों में व्यक्तित्व का के सिद्धांतों की व्याख्या की गई, उन्हें बनाया गया, तो इन्हें व्यक्तित्व का पूर्वी सिद्धांत, ईस्टर्न थ्योरीज ऑफ Personality कहा जाता है। जिस तरीके से वेस्टर्न थ्योरीज में व्यक्तित्व को परिभाषित करने की कोशिश की गई है, व्यक्तित्व के बारे में जानने की और समझने की कोशिश की गई है, तो इसी तरीके से कुछ ईस्टर्न थ्योरीज भी हैं जिनमें क्या किया गया है, व्यक्तित्व को समझने की कोशिश की गई है। तो इन्हीं के आधार पर आज हम कुछ, आज हम एक सिद्धांत पर चर्चा करेंगे। आज हम बात करेंगे Upanishad की, कि किस प्रकार से Upanishad में व्यक्तित्व की व्याख्या की गई है। तो आज हम सिर्फ Upanishad की बात करेंगे और अगली क्लासेस में फिर हम Abhi dhamma और Sankhya सिद्धांत के बारे में भी चर्चा करेंगे। तो आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तर, किस तरीके से Upanishad में जो व्यक्तित्व है उसको परिभाषित किया गया है, व्यक्तित्व को किस तरीके से समझा गया है और किस तरीके से समझाया गया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि Upanishad व्यक्तित्व के बारे में क्या कहता है। तो सबसे पहले जो Upanishad है उसके बारे में हम बात करते हैं कि आप सभी जानते हैं कि एक हिंदू धर्म में जो धर्म ग्रंथ के रूप में Upanishad को जाना जाता है, ठीक है। जो Upanishad है उसमें वैदिक साहित्य के रूप में उसमें व्यक्तित्व की व्याख्या की गई है और ये माना गया है कि जो व्यक्तित्व है एक जटिल संरचना, उसमें व्यक्तित्व को माना गया है। और Upanishad ये कहता है कि जो व्यक्तित्व है वो क्या है, हमारे मन और हमारे मस्तिष्क, यानी कि हमारे मन और मतलब मस्तिष्क और हमारा हृदय जो है उसका सम्मिश्रण होता है। यानी कि जो व्यक्तित्व का निर्माण होता है वह हमारे मस्तिष्क और हमारे हृदय, हमारे माइंड और हमारे हार्ट, यहाँ पर मन और मस्तिष्क को एक साथ रखा गया है।
तो हमारा जो माइंड है और हार्ट है, उन दोनों का मिश्रण यहाँ पर व्यक्तित्व को माना गया है और ये माना गया है कि व्यक्तित्व दोनों के ही मिश्रण से मिलकर बना है। इसके अलावा इन दोनों मिश्रणों मिश्रणों के अलावा कुछ व्यक्तित्व के कुछ अंशों की व्याख्या यहाँ पर उपनिषद करता है। उपनिषद ये मानता है कि जो व्यक्तित्व के महत्वपूर्ण अंश होते हैं वो होता है व्यक्तिक आत्म, जिसको हम इंडिविजुअल सेल्फ कहते हैं। यहाँ पर व्यक्तिक आत्म की बात करता है, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि जो उपनिषद है वो किस पर बात कर रहा है, व्यक्तिक व्यक्तिक आत्म की, यानी कि जो इंडिविजुअल हमारा सेल्फ है, जिसको हम सरल शब्दों में आत्मा कहते हैं, ठीक है, जिसको हम सरल शब्दों में आत्मा कहते हैं। जो हमारा आत्म है, हमारा इंडिविजुअल सेल्फ है, इसको एक अंश के रूप में देखता है। इसके अलावा हमारे व्यक्तिक जीवन बलों को, यानी कि आप यहाँ पर देख रहे हैं व्यक्तिक जीवन बल, जिसको कि हम इंडिविजुअल लाइफ फोर्सेस कहते हैं, इसको भी हमारे व्यक्तित्व का अंश मानता है। इसको आप सरल शब्दों में प्राण कह सकते हैं, यानी कि जो हमारे इंडिविजुअल लाइफ फोर्सेस होते हैं इसको आप प्राण नाम से जानते हैं। इसको भी व्यक्तित्व के अंश के रूप में यहाँ पर देखता है और जो व्यक्तित्व है उसकी व्याख्या यहाँ पर उपनिषद वैदिक भजन के रूप में करता है। तो उपनिषद में क्या देख क्या किया गया है, उपनिषद में जो व्यक्तित्व की व्याख्या है वो किस तरीके से की गई है, मन और हृदय को एक साथ सम्मिलित करके की गई है। इसके अलावा जो व्यक्तित्व के अन्य अंशों के रूप में उन्होंने किसको रखा है, आत्म को रखा है, इंडिविजुअल सेल्फ को रखा है, इंडिविजुअल लाइफ फोर्सेस यानी कि प्राण को रखा है। इसके अलावा जो उपनिषद है वो ये मानता है कि जो हमारा हमारी जो व्यक्तित्व है उसको उन्होंने यहाँ पर जीवात्मा का नाम दिया है, यानी कि जो व्यक्ति का केंद्र बिंदु होता है, सेंटर पॉइंट होता है, उसको वो लोग जीवात्मा कहते हैं। यानी कि जो यहाँ पर आप देख रहे हैं जीवात्मा, ये क्या होता है, हमारे व्यक्तित्व का केंद्र होता है। और जो ये जीवात्मा है ये ना कुछ आवरणों से घिरी हुई होती है, कुछ लेयर्स होती हैं, कुछ आवरण होते हैं। ये उपनिषद का ये मानना है कि ये पांच आवरणों से मिलकर के बनी है, पांच आवरण होते हैं जिसको कि पंचकोश नाम दिया गया है, पंचकोश कहा गया है। तो इन पांच आवरणों से मिलकर के जीवात्मा को विश्लेषित करने की यहाँ पर कोशिश की गई है। इसे क्या कहते हैं, इसे पंचकोश कहते हैं। तो इसमें जो सबसे पहला कोश है उसे अन्नमय कोश कहा जाता है। अन्नमय कोश, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसका संबंध किससे है, भोजन और शारीरिक कार्यों से है। यानी कि किससे संबंधित है, हमारे दैहिक शरीर से संबंधित है। इसके अलावा इसमें हमारे जो सेंस ऑर्गन्स हैं वो भी यहाँ पर सम्मिलित होते हैं।
ये जो हमारा जीवात्मा है, जो हमारी आत्मा है, उसका क्या होता है? बाहरी आवरण होता है। जो बाहरी आवरण होता है इसे अन्नमय कोश कहा जाता है, जो कि सूक्ष्म तहों से, सूक्ष्म आवरणों से बना हुआ होता है। जिस तरीके से जो हमारे कपड़े हैं, हमारे शरीर के बाहर का आवरण है हमारे कपड़े, उसी तरीके से आप इसे समझ सकते हैं। जो हमारा अन्नमय कोश होता है वो हमारी आत्मा का बाहरी आवरण होता है, ठीक है। इसमें हमारे हमारे जितने भी हाथ पैर, हमारे जो हमारे ऑर्गन्स हैं, हमारे वो सारे ऑर्गन्स सम्मिलित होते हैं। जेनेटिक जितने भी ऑर्गन्स होते हैं वो सम्मिलित होते हैं। हमारे सेंस ऑर्गन्स होते हैं, आँख, नाक, कान, मुँह, त्वचा, ये सब इसमें ही सम्मिलित होते हैं। इसके अलावा जो अगला कोश होता है वो होता है प्राणमय कोश। प्राणमय कोश जिसका संबंध किससे है? जैव ऊर्जा से है, ठीक है। और इसका जो कार्य है वो क्या है? मनोवैज्ञानिक है, मानसिक है, मनोवैज्ञानिक है। जैसे कि जो अन्नमय कोश था उसका शारीरिक था, तो इसका क्या है? मनोवैज्ञानिक है। जो प्राणमय कोश होता है वो किससे बना हुआ होता है? वो जैव बलों से बना हुआ होता है, जिसमें कि वायु है, अग्नि है, जल है, पृथ्वी है, आकाश, इन जो जैव आवरण होते हैं, जैव बल होते हैं, इनसे ये बना हुआ होता है, इसलिए इसको जैव आवरण कहते हैं। इसके अलावा जो अगला है वो है मनोमय कोश। ये मनोमय कोश है, ठीक है। मनोमय कोश का संबंध किससे है? शिक्षा से है। और इसका जो कार्य होता है वो क्या होता है? मानसिक होता है। संबंध शिक्षा से होता है और जो कार्य होता है वो मानसिक मानसिक होता है। जैव आवरण के बाद जो आत्मा का तीसरा जो तह होती है उसको, उस तीसरी तह को हम मानसिक आवरण के रूप में देखते हैं, ठीक है। मन जो कि एक अजम्पशन है, आप जानते हैं कि जिसका ना कोई आकार है ना कोई स्थान है, लेकिन फिर भी वो सारी अनुभूतियों को प्राप्त करने वाला होता है, उन्हें रिकॉर्ड करने वाला होता है। तो इस तरीके से जितने भी हमारे मानसिक कार्य होते हैं वो इसी मनोमय कोश से निर्धारित होते हैं। जो अगला कोश है वो विज्ञानमय कोश होता है। यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ पर लिखा हुआ गलत है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। ये है विज्ञानमय कोश, ठीक है। विज्ञानमय कोश जिसका संबंध होता है बुद्धि से। हमारे जितने भी बौद्धिक क्रियाएं होती हैं, हमारा जो बौद्धिक आवरण इसको माना जाता है, हमारी जितनी भी बौद्धिक क्रियाएं होती हैं उससे इसका संबंध होता है। ये हमारे एक तरीके का मानसिक तत्व है, जिसका कार्य होता है वो मानसिक होता है। इसके अलावा जो आखिरी जो कोश होता है, जो पांचवा कोश होता है, वो होता है आनंदमय कोश। आनंदमय कोश, जैसा कि आप नाम से इसको समझ रहे हैं, जब इंसान की सारी इच्छाएं समाप्त हो जाती हैं, जीवन में उसने जो कुछ भी चाहा होता है उसे सब कुछ मिल गया होता है, उसने सब कुछ अचीव कर लिया होता है, उसने सब कुछ हासिल कर लिया होता है, तो जो उसकी इच्छाओं की अंतिम पराकाष्ठा होती है वो आनंद की अवस्था होती है, जहाँ पर उसको सारे सुखों की अनुभूतियाँ हो चुकी होती हैं, उसने सब कुछ हासिल कर लिया होता है, सब कुछ पा लिया होता है। तो ये अंतिम पराकाष्ठा होती है और ये सबसे सुखद अवस्था होती है, इसलिए इसको आनंदमय कोश के नाम से जाना जाता है। तो इस तरीके से आपने जाना कि पांच तरीके के कोश होते हैं, अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और जो आखिरी है वो आखिरी क्या है, आनंदमय कोश। तो इस तरीके से पांच कोशों से मिलकर के हमारी जो जीवात्मा है वो क्या होती है, बनी होती है। इसके अलावा जो Upanishad है वो ये मानता है कि जो हमारी चेतन अवस्था होती है, हमारी जो कॉन्शियसनेस होती है, उसके भी आ, कुछ लेवल्स होते हैं, उसके भी कुछ स्तर होते हैं, उसकी भी कुछ अवस्थाएं होती हैं। तो जो Upanishad है उसमें हमारी जो कॉन्शियसनेस है, हमारी जो चेतनावस्था है, हमारा जो चेतन है, उसके भी उन्होंने चार स्तरों की व्याख्या की गई है। उन चार स्तरों में जो सबसे पहला स्तर है उसको जागृतावस्था कहते हैं। जागृतावस्था से आप समझ सकते हैं कि इस अवस्था में जो चेतन होता है वो बाहरी वस्तुओं की पहचान करता है, यानी कि हमारे वातावरण में, हमारे सामने, हमारे आसपास जितने भी स्टिमुलस होते हैं, जितने भी उद्दीपक होते हैं, वो उनसे सूचनाओं को ग्रहण करता है, उन सूचनाओं को इकट्ठा करता है, उन सूचनाओं का रिकॉर्ड तैयार करता है। और इस अवस्था में जो हमारी जीवात्मा है, हमने कहा था ना कि हमारे व्यक्तित्व का केंद्र है, व्यक्ति का केंद्र है जीवात्मा, तो इस अवस्था में जो जीवात्मा है उसको विश्व की संज्ञा दी गई है। यहाँ पर उसका जो नाम है वो विश्व कहा गया है और जीवात्मा को यहाँ पर विश्व की संज्ञा दी गई है। इसके बाद जो अगली अवस्था होती है, अगली अवस्था स्वप्नावस्था होती है। स्वप्नावस्था जैसा कि आपको नाम से समझ में आ रहा है, इसको ड्रीम स्टेज कहते हैं। इस अवस्था में जो व्यक्ति है वो सूक्ष्म आंतरिक वस्तुओं का ज्ञान करता है। मन तथा प्रत्यक्ष संज्ञान का यहाँ पर महत्वपूर्ण कार्य होता है, यानी कि डायरेक्ट जो कॉग्निशन होता है उसका महत्वपूर्ण यहाँ पर कार्य होता है। इस अवस्था में ज्ञानेंद्रियाँ बाहरी दुनिया से सूचनाओं को ग्रहण नहीं करती, फिर भी वह जो फिर भी जो मन होता है वो सक्रिय रहता है। जागृतावस्था से प्राप्त अनुभूतियों पर कार्य करते रहता है। इस अवस्था में जो चेतन है वो अंशतः सोया हुआ और अंशतः जागा हुआ होता है, यानी कि वो थोड़ा सा सोया होता है, थोड़ा सा जागा होता है। इस अवस्था में बाहरी अनुभूतियों के बजाय जो जीवात्मा है वो गत अनुभूतियों से अनुबंधित होती है। इस अवस्था में जो पुरुष है अन्नमय कोश से स्वतंत्र हो जाता है और यहाँ पर जीवात्मा को तेजस की संज्ञा दी गई है। उसे तेजस या तेजस के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। तो जो पहली अवस्था थी उसमें आपने देखा था कि वहाँ पर जीवात्मा को विश्व कहते हैं, और जो ये दूसरी अवस्था थी स्वप्नावस्था, ड्रीम स्टेज, इसमें जीवात्मा को क्या कहा जाता है? तेजस के नाम से यहाँ पर जाना जाता है। इसके बाद जो अगली अवस्था होती है वो गहरी निद्रा अवस्था होती है। इसको स्टेज ऑफ डीप ड्रीम के नाम से जाना जाता है। इस अवस्था में सभी अनुभूतियाँ आंतरिक आत्म यानी कि इनर सेल्फ तथा सार्विक, सार्विक आत्म यानी कि जो यूनिवर्सल सेल्फ है, दोनों से ही मिल जाती हैं। ज्ञानेंद्रियाँ सक्रिय नहीं रहती, परंतु जो आत्म होता है अपनी शक्ति से क्या करता है, परसेप्शन करता है। ये जो अवस्था होती है परमानंद की अवस्था होती है। इससे पहले अभी हमने जो कोश पढ़े थे, कोशों में हमने ये जाना था कि किस तरीके से जो आखिरी कोश होता है आनंदमय कोश, जहाँ पर सारी इच्छाएं समाप्त हो जाती हैं, आनंद की अनुभूति होने लगती है, इंसान सब कुछ प्राप्त कर चुका होता है। तो ये वही चेतना, चेतन का वही स्तर है जहाँ पर इंसान को परमानंद की अनुभूति होती है, उसकी ना कोई इच्छा रहती है, ना उसके अंदर कोई राग द्वेष होता है। और यहाँ पर जो जीवात्मा है उसको प्रज्ञा नाम दिया गया है, प्रज्ञा नाम से संबोधित किया गया है। इसके बाद जो अगली अवस्था होती है उसको तुरीयावस्था कहा जाता है। तुरीयावस्था ये पूर्ण एवं अपरिवर्तित अवस्था होती है जो कि सभी तरीके के परिवर्तनों के बीच चलती रहती है, यानी कि ज़िंदगी में जितने भी परिवर्तन हो रहे होते हैं उनके बीच ये अवस्था चलती रहती है। इसका ना कोई आदि होता है ना कोई अंत होता है। यहाँ पर इंसान को सेल्फ रियलाइजेशन होने लगता है, वो आत्म अनुभूति करने लगता है और इस अवस्था में जो जीवात्मा है उसको आत्मा नाम दिया गया है। ठीक है, तो इस तरीके से आपने जाना कि किस तरीके से जो जीवात्मा है, जीवात्मा के क्या होते हैं, पांच कोश होते हैं और चार क्या होते हैं, चेतन के चार स्तर होते हैं, चार लेवल्स होते हैं, जो कि क्या है, जागृत अवस्था है, वेकिंग स्टेज जिसको हम कहते हैं, स्वप्नावस्था है, ड्रीम स्टेज, गहरी निद्रावस्था यानी कि स्टेज ऑफ डीप ड्रीम और तुरीयावस्था इसको कहा गया है। तो इस तरीके से जो आपने जाना कि जो Upanishad है, Upanishad में किस तरीके से व्यक्तित्व की व्याख्या की गई है, किस तरीके से उसे पांच कोशों में यहाँ पर रखा गया है, किस तरीके से चार चेतन के चार स्तर पर उसकी व्याख्या की गई है। तो इस तरीके से Upanishad में व्यक्तित्व को परिभाषित किया गया है, व्यक्तित्व को समझने और समझाने की कोशिश की गई है। तो आज के लिए बस इतना ही। अगली क्लास में हम जानेंगे व्यक्तित्व का Sankhya सिद्धांत और Sankhya सिद्धांत में किस तरीके से व्यक्तित्व की व्याख्या की गई है, इस पर हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।